Hello friends, welcome to my channel. I am Akanksha Agrahari. आज मैं आपको जीएस दृष्टि के समान भूगोल के नेक्स्ट पार्ट पढ़ाने जा रही हूँ और भी इसके कई पार्ट्स आएंगे। इसकी खास बात यह है कि इसमें चित्रात्मक प्रस्तुति की गई है, मीन्स सभी टॉपिक को बहुत ही अच्छे से चित्र के माध्यम से और रे डायग्राम के माध्यम से कवर किया गया है। देखिए, अगर आप कोई भी एग्जाम देने जा रहे हैं तो आप इस सीरीज को अवश्य देखकर जाएँ, आपको निश्चय इससे लाभ मिलेगा। देखिए, जिन लोगों ने पहले से ज्योग्राफी पढ़ रखी है वो इस सीरीज को रिवीजन के तौर पर ले सकते हैं, और जिन्होंने अभी कुछ भी नहीं पढ़ा है वो भी इसको देख सकते हैं, क्योंकि मैंने बहुत ही बेसिक से और बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन करके सारे टॉपिक को कवर किया है। देखिए, अगर लेक्चर में मेरी स्पीड आपको कम या ज़्यादा लगे तो आप अपने अकॉर्डिंग अपने मोबाइल से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और लेक्चर देखने के बाद आप फीडबैक जरूर शेयर करिएगा। और अगर अपने चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं हम अपने लेक्चर से। देखिए, मैं आपको पढ़ा रही थी नदियों के बारे में। हमने क्या पढ़ लिया था नदियों में? नदियों में हमने पढ़ लिया था सिंधु, सिंधु नदी के बारे में और ब्रह्मपुत्र और गंगा नदी के बारे में। आज हम लोग पढ़ेंगे दक्षिण भारत की नदियों के बारे में। आप देखते हैं नदियों से क्वेश्चन बनते हैं। आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। आज हम पढ़ेंगे प्रायद्वीपीय नदियाँ के बारे में। किसके बारे में? प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। देखिए, इससे क्वेश्चन बनते हैं। जब आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर आप लगाए होंगे तो आपने देखा होगा इससे क्वेश्चन पूछे हुए हैं। ठीक है, देखिए क्या है, जो ये प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ होती हैं, एक तो ये होती है मौसमी होती हैं। क्या होती हैं? ये मौसमी होती है। यानी कहने का मतलब ये है, जब वर्षा होती है तो इसमें कि पानी की जो मात्रा होती है नदियों में बढ़ जाती है, लेकिन जैसे ही इसमें वर्षा नहीं होती है तो पानी की मात्रा कम जा, कम हो जाती है, घट जाती है। आप देख सकते हैं। लेकिन जो आप हमने अभी पढ़ाया था आपको मैदानी भाग की नदियों के बारे में, जिसमें हमने बताया था गंगा नदी, गंगा नदी, ब्रह्मपुत्र नदी और सिंधु नदी। तो इसमें क्या है, देखिए इसमें क्या होते हैं, इसमें दो तरफ से पानी आते हैं। एक तो हमारे ग्लेशियर से आते हैं, एक क्या कहाँ से आते हैं, ग्लेशियर से आते हैं, और दूसरा इनको पानी के स्रोत हैं। कहाँ से मिलते हैं? जब, जब पानी बरसता है, यानी कहने का मतलब है कि इनको वर्षा से भी, वर्षा से भी क्या मिलता है, इनको जल की प्राप्ति होती है। यानी कि ये जो है यहाँ की जो नदियाँ होती हैं, मैदानी भागों की जो नदियाँ होती हैं, इसमें साल भर पानी की मात्रा बना रहता है। यानी कि या तो भर जाता है वर्षा के थ्रू बना जाता है, या तो ग्लेशियर के थ्रू इसमें बना रहता है। लेकिन अगर हम बात करें प्रायद्वीपीय भारत की नदियों के बारे में, इसमें ग्लेशियर नहीं होती हैं। आप देख रहे हैं प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां होती हैं उसमें ग्लेशियर नहीं होती हैं, ये केवल मौसम पे डिपेंड करती हैं। ये नदियां मौसमी होती हैं। जब मौसम अच्छा खासा रहेगा तो उसमें पानी की मात्रा भी ज़्यादा रहेगी, जब मौसम ज़्यादा कम अच्छा रहेगा तो पानी की मात्रा उसी हिसाब से उसमें रहेगी। और ऐसे शुष्क मौसम में इसमें जो पानी की मात्रा हो गई वो भी कम हो जाएगी। ठीक है, समझ गए। तो आप देखिए, कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं कि जो हमारी मैदानी भाग की जो नदियाँ होती हैं प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ से कैसे अलग है। तो बताइए कैसे अलग है, क्योंकि मैदानी भाग की जो नदियाँ होती हैं इनके जो पानी का स्रोत दो होता है, एक होता है ग्लेशियर, दूसरा होता है एक वर्षा वाली, एक जो मौसम, एक जो वर्षा से पानी इनको मिलता है। लेकिन अगर वही बात करें प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियां हैं, ये केवल इनका जो स्रोत है किससे है, इसमें ग्लेशियर नहीं है, और क्या है, इसमें केवल ये मौसम पे डिपेंड होती है, ये केवल वर्षा पे ही डिपेंड होती है। याद रखिएगा। ठीक है, ये क्वेश्चन बना है इसलिए मैं आपसे ये डिस्कस कर रही हूँ। और आप देखिए, देखिए जो हमारी प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ होती हैं, जो नदियाँ हैं, ये, ये अपने ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं। किस स्टेज में जा चुकी हैं? ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं। लेकिन अगर हम बात करें मैदानी भाग की नदियाँ, देखिए जब अगर मैं मैदानी भाग की, मैदानी भाग की नदियाँ के बारे में बात करूँ तो आपके माइंड में क्या आना चाहिए? गंगा आना चाहिए, सिंधु आना चाहिए और क्या आना चाहिए? ब्रह्मपुत्र, ठीक है। ये सब नदियाँ के बारे में आपका माइंड आना चाहिए। देखिए जब ये, ये जो नदियाँ होती हैं, ये जो नदियाँ हैं, ये अभी अपने यंग स्टेज में हैं। जो मैदानी भाग की नदियाँ हैं ये अपने यंग स्टेज में हैं, लेकिन जो प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ हैं ये अपने ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं। आप देख रहे हैं कि, कि जो नदियाँ यंग होती हैं, यंग होती हैं, ये, ये क्या है, इनका जो, इनका जो लंबाई होती है, इनकी जो लंबाई होती है वो अधिक होती है। क्या होती है? इनकी जो लंबाई होती है अधिक होती है। लेकिन जो ये ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं, ऑलरेडी ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं, हाँ ये पहले कभी ये भी यंग रही हैं, ये पहले कभी ये भी यंग रही हैं, लेकिन ये अपने ओल्ड स्टेज में जा चुकी हैं, तो इनकी जो लंबाई है बहुत कम है। आप देख रहे हैं कि अगर भारत में सबसे ज़्यादा हम बात करें मैदानी भाग में जो नदी की लंबाई, हम बात करें गंगा नदी की बात कर रहे हैं, तो इसकी कितना है? दो हज़ार पाँच सौ पच्चीस किलोमीटर इसकी लंबाई है, लंबाई है। वही अगर हम बात करें साउथ इंडियन की नदियों की लंबाई सबसे ज़्यादा किसकी है? गोदावरी की है। कितनी है बताइए? इसमें है वन थाउजेंड कितना है? एक हज़ार, एक हज़ार चार सौ, एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर लगभग है, एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर लगभग है। तो आप देख रहे हैं कितना डिफरेंट है। इनकी जो लंबाई है साउथ इंडिया में भारत कितना है? चौदह सौ पैंसठ है, ठीक है। आप ऐसे ध्यान रखिएगा। ओके, देखिए आइए हम लोग स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या, प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी होती हैं, मैदानी भाग की अपेक्षा प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ आकार में छोटी होती है। मैंने क्या बताया है, मैदानी भाग की अपेक्षा इनका जो आकार होता है छोटा होता है। वर्षा ऋतु में इन नदियों में जल स्तर में वृद्धि हो जाती है, पर शुष्क ऋतु में इनमें जल, इनमें इनका जल स्तर बहुत कम हो जाता है। इन क्षेत्र की नदियाँ अपेक्षाकृत कम गहरी होती हैं। क्या होती है? कम गहरी होती है। आप देख रहे हैं जो प्रायद्वीपीय भारत है हमारा, इसमें बहुत सारे चट्टान है। क्या है? ये चट्टान है। लेकिन अगर हम बात करें वही हमारी मैदानी भाग जो हमारे नॉर्थ इंडिया जो भारत होती नदियाँ, इसमें क्या होती है? मिट्टियाँ होती हैं। क्या होती हैं? मिट्टियाँ होती हैं। तो यहाँ पे अब जैसे है, क्योंकि मैंने बताया है कि जहाँ पे हिमालय था, जहाँ पे हिमालय था वहाँ पहले क्या था? टेथिस सागर था। तो ये सब नदियों के द्वारा रेत और कंकड़ से अब ये भर दिया गया। लेकिन जब जैसे जैसे बारिश होती है तो बारिश का पानी यहाँ पे सोख लिया जाता है। तो एक, एक हमारे एक ग्राउंड वाटर से भी इसमें हमको, हम लोग को भी पानी मिलता रहता है। लेकिन जो हम प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ होती हैं ये केवल क्या है? चट्टानी है, पानी बरसा चट्टान के थ्रू बह गया। तो कहने का मतलब ये है जो हमारे साउथ इंडियन के जो लोग हैं वो किस पे डिपेंड होते हैं, किस पे डिपेंड होते हैं? उनका जो डिपेंड होता है नदियों पर डिपेंड होते हैं। और लेकिन जो हम लोग हैं इस नदियों में तो होते हैं, लेकिन साथ में हम लोग ग्राउंड वाटर भी यूज कर रहे होते हैं, है ना। जो लोग यूपी में, यूपी बिहार पंजाब में रहते होंगे उन्हें पता होगा कि हम लोग हैंडपंप लगा करके पानी को यूज करते हैं। लेकिन यहाँ पे जो नदियाँ होते हैं, प्रायद्वीपीय भारत, भारत के जो लोग होते हैं, ये पे यहाँ पे केवल ये, ये नदियों पे ही डिपेंड होते हैं, नदियाँ और नहर पे ही डिपेंड होते हैं, ठीक है। देखिए अंतर है, आप लोग को थोड़ा सा समझ में आना चाहिए। देखिए मैंने आपको उतना तो समझा दिया जितना आपको देखिए जितना आपको सोचना चाहिए, क्योंकि ज्योग्राफी बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है। ज्योग्राफी अगर आप पढ़ेंगे समझ के, समझ कर पढ़ेंगे तो बहुत ही ईजी सब्जेक्ट है, ठीक है। सिर्फ इसमें आपको कल्पना करना है, जैसे जैसे मैं आपको बोल रही हूँ वैसे सब कल्पना करिए। तो जैसे आप करेंगे ना, आप देखेंगे किसी से पूछ लीजिए ज्योग्राफी किस, किसी का है तो वो सबका फेवरेट बन जाता है, क्योंकि बस आपको क्या है, कल्पना करना होता है, सोचना पड़ता है। क्यों अच्छा नहीं लगता सोचने में कि हम भारत के बारे में जानें, हम भारत के बारे में जानें कि भारत की नदियाँ कैसे काम कर देती हैं, ठीक है। तो ये बहुत ही अच्छा लगता है और बहुत ही ईजी सब्जेक्ट हो जाता है। अब हम देखेंगे प्रायद्वीपीय भारत की जो नदियाँ होती हैं, ये हमारी क्या होती है, एक गिरती है अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ होती हैं, दूसरी होती है बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ होती हैं। क्या होती हैं, एक अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ होती हैं, एक बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ होती हैं। देखिए जो हमारे अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ हैं, मोस्टली ये क्या बनाती है, ज्वार नदमुख बनाती है। क्या बनाती है, क्या बनाती है, एस्चुरी का ये निर्माण करती है। क्या बनाती है ये, एस्चुरी का निर्माण करती हैं। वो नदियाँ क्या हैं, नर्मदा, ताप्ती, माही आदि नदियाँ हैं जो ये एस्चुरी बनाती हैं, ये अरब सागर में गिरती हैं। देखिए एस्चुरी क्या है, देखिए जब आप देख रहे हैं, मैंने आपको बताया है जो नर्मदा और ताप्ती है ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती है। किसमें बहती, बहती हैं, भ्रंश घाटी में बहती हैं, ठीक है। जब मैं आपको पठार पढ़ा रही थी तो मैंने इन लोगों के बारे में बताया था, यहाँ पे एक बार और आप लोग रिवाइज कर लीजिए, ठीक है। जो नर्मदा और ताप्ती है, क्वेश्चन पूछा जाता है, नर्मदा और ताप्ती ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती हैं और अरब सागर में ये अपना, अपना पानी गिराती हैं। तो क्या होते हैं, जब ये यहाँ से, जब आप क्या होते हैं, एस्चुरी कैसी बनती है, एस्चुरी का हमारा फॉर्मेशन कैसे होता है, जैसे यहाँ से क्या है, पानी आया, ऊपर से पानी आया, ये हमारा लैंड है, यहाँ पे सम, यहाँ पे समुद्र है, यहाँ से पानी आया तो ये समुद्र मिला, यहाँ पे जो खारे पानी में जो मिल जाता है मीठा पानी, तो यहीं पे क्या बन जाता है, एस्चुरी बन जाता है। समझ में आया, ये हमारा लैंड है, ठीक है, ये हमारा लैंड है, यहाँ से पानी आ रहा है तो पानी यहाँ पे समुद्र मिला, अरब सागर मिला, अरब सागर का पानी क्या है, कट, वो क्या है, साल्टी है, ठीक है, साल्टी यानी कि हमारा क्या है, मीठा और नमकीन पानी जो मिलता है उसी स्थान में क्या मिलता बनता है, एस्चुरी बनती है, ठीक है, क्योंकि नदियाँ अपने साथ क्या बहा कर लाती है, मिट्टी लाती है, तो यहीं पर ये मिट्टी इकट्ठे हो जाती है, तो यहीं पर हमारी क्या बन गई है, एस्चुरी बन गई। समझ में आया आपको? एक बार मैं आपको बता दूँ क्या है, जब पानी गिरेगी, नर्मदा अपना पानी गिराएगी नीचे की तरफ, बहुत रिफ्ट बहुत तेजी से बहती है, भ्रंश घाटी में बहती है। भ्रंश घाटी मैंने आपको बताया था कि भ्रंश घाटी में मैंने आपको बताया था कि क्या है, भ्रंश घाटी ये है, ये ये हमारी लैंड है, ये तो हमारी है, यहाँ बहेगी, यहाँ पे बहेगी, तो यहाँ से पानी आया, नीचे समुद्र है, नीचे हमारा सी है, तो यहाँ से पानी मिला, मीठा पानी, और मीठा कहने का मतलब है ये साल्टी पानी नहीं है, नहीं है नर्मदा का, तो ये जब इससे मिलेगा तो क्या होता है, जो नदियों द्वारा मिट्टी बहाकर कण बना बहाकर लाए होते हैं, यहाँ पे इकट्ठे हो जाते हैं, तो यहीं पे हमारा बन जाता है एस्चुरी बनती है। याद रखिएगा क्या बनती है, एस्चुरी बनती है। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ। देखिए मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती है, क्या करती है ये, डेल्टा का निर्माण करती है। ये महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि नदियाँ होती हैं जो ईस्ट फ्लोइंग नदियां हैं, वो डेल्टा बनाती है। देखिए डेल्टा कैसे बनती है, आइए हम लोग बताते हैं। देखिए जो डेल्टा है ये क्या हुई, नदियाँ हुई, ये नदियाँ, ये नदियाँ हैं, ये नदियाँ का ओरिजिन क्षेत्र है, यहाँ से नदियाँ फ्लो हुई, तो यहाँ पे देखिए जब जैसे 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 नदियाँ ओरिजिन से दूर होती चली जाती है तो इनका जो ढलान है वो भी कम होता चला जा रहा है, तो यहाँ पे आते आते ये, ये कई धारा में बढ़ जाती है, कई धारा में ये बढ़ जाती हैं, तो यहाँ पे ये किसका बन जाता है, बन जाता है यहाँ पे डेल्टा का फॉर्मेशन मुहाने पे बन जाता है। समझ में आया? रुकिए एक बार मैं आप लोगों को और अच्छे से बता दे रही हूँ। देखिए मैंने आपको बताया कि नदियाँ मान लीजिए ये इसका ये हमारा क्या ओरिजिन है, यहाँ से निकलती है, निकल के यहाँ बहती है, तो धीरे धीरे इसका जो ढलान होता है कम होता चला जा रहा है, तो जब कम होता है तो ये कई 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 जगह ये कई ब्रांचेस में इसकी विभाजन हो जाता है, तो इसे हम लोग बोलते हैं डेल्टा, तो ये डेल्टा का निर्माण हो जाता है, ठीक है।
कई उसमें क्यों हो जाता है? क्योंकि यहाँ पर ढलान कम होने से जो उसका पानी होता है कई उसमें बिखर जाता है, कई ब्रांचेस में, ये कई शाखा में जो पानी का विभाजन हो जाता है। क्योंकि ये क्या होते हैं, क्योंकि नदी अपने साथ क्या बहा कर लाती है, मैंने आपको बताया कि नदियाँ अपने साथ रेत, कंकड़, पत्थर छोटे बहा कर लाते हैं, वो अपने रास्ते में, में थोड़े बहुत रख देते हैं, तो इससे हमारा क्या हो जाता है, धीरे धीरे ढलान का कम होता चला जा रहा, कम होता चला जाता है। बाद में ये इनकी ब्रांचेस में ये डिवाइड हो जाते हैं, विभाजन हो जाते हैं, तो वही इसका डेल्टा का फॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। ओके, आप लोग जानते रहिए, ठीक है। लेकिन बस इतना आपको पूछा जाएगा कि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियाँ क्या बनाएंगे, एस्चुरी बनाएंगी या डेल्टा बनाएंगे, तो आपको याद रखना चाहिए कि डेल्टा बनाती हैं। और ये भी पूछ लिया जाएगा आपसे, ऐसे क्वेश्चन बनेंगे कि महानदी एस्चुरी बनाती हैं या डेल्टा बनाती हैं, तो आप क्या बनाएंगे, क्या बताएंगे, डेल्टा बनाती हैं, ठीक है। अब आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं ईस्ट, ईस्ट की ओर गिरने वाली, यानी कि बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी आदि नदियाँ। देखिए नदियाँ तो बहुत है, लेकिन मैं बस उन्हीं नदियों का जिक्र करूंगी यहाँ पे जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पढ़ना तो बहुत है, लेकिन मैंने आपको वही बताऊंगी जो आपके एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है। आइए सबसे पहले हम लोग देखते हैं बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली नदियों के। देखिए आपको सिर्फ वही ध्यान रखना जो मैं आपको बताऊंगी। आप यहाँ पे देख के देख रहे होंगे कितना पढ़ना, कितनी नदियाँ हैं, बट कोई नहीं, मैं आपको एक एक करके बताऊंगी। हो सके तो आप अपनी कॉपी लीजिए, उसमें बनाते जाइए, या तो आप सामने मैप रख लीजिए, उसमें आप देखते जाइए, ठीक है। ओके, आइए स्टार्ट करते हैं। आइए मैं आपको एक एक दिखाती हूँ नदियों के बारे में। देखिए ये जो नदी है हमारी क्या है, दामोदर नदी है। ये आप देख रहे हैं स्वर्णरेखा नदी है। ये हमारी क्या है, कोयल नदी है। ये महानदी है। ये आप देख रहे हैं गोदावरी, क्या है, गोदावरी। ये कृष्णा, ये ये हमारी क्या है, कावेरी। कौन क्या है ये, ये कावेरी है, ये वेगई है, ठीक है। कौन कौन सी है, वेगई, कावेरी, कृष्णा, गोदावरी, महानदी और स्वर्णरेखा, दामोदर। बस आपको इतनी नदियों के बारे में पढ़ना होगा जो ये अपना पानी बंगाल की बे ऑफ बंगाल में गिराती है, बंगाल की खाड़ी में गिराती हैं ये अपना पानी, ठीक है। तो ये जो नदियाँ होती है ये क्या बनाती है, यहाँ पे, यहाँ पे ये डेल्टा बना लेती है, ठीक है, डेल्टा का फॉर्मेशन कर लेती है, ठीक है, याद रखिएगा। देखिए ये बस इतना हमको पढ़ना है। ये सब तो इनकी, ये हमारी ये जो है इंद्रावती, ये सब तो इनकी जो है गोदावरी की क्या है, सहायक नदियाँ हैं, ठीक है। आइए हम लोग एक एक करके पढ़ते हैं। देखिए मैंने आपको बताया था भ्रंश घाटी में तीन नदियां गिरती हैं। क्वेश्चन पूछते हैं वो तीन नदियां कौन सी हैं। अभी हमने क्या बताया था, एक हो गया नर्मदा, एक हो गया ताप्ती, एक नर्मदा, एक ताप्ती, एक हो गया दामोदर। तो जो ये हैं ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती हैं। किसमें बहती हैं, ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती हैं, याद रखिएगा, ठीक है, याद रखिएगा। ये अपने कहाँ बहती हैं, ये भ्रंश घाटी में बहती हैं। सबसे पहले हम देख रहे हैं इसमें ये जो दामोदर है, दामोदर, ये जो दामोदर नदी है, नदी है, ये अपना जल बंगाल की खाड़ी में डायरेक्ट नहीं पानी गिराती हैं। सबसे पहले ये हुगली नदी, देखिए हुगली नदी मैंने आपको बताया था तो आपको ध्यान में आ गया होगा। हुगली नदी क्या होते हैं, जब ये गंगा रिवर का जब पश्चिम बंगाल में जाती है तो एक हमारा दो में विभाजन हो जाता है, एक भागीरथी है जो बांग्लादेश में चली जाती है और जो एक हमारी हुगली है ये हमारी बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो क्या होता है, जो दामोदर रिवर है, जो जहाँ दामोदर नदी है, ये पहले हुगली नदी मिलती है। कहाँ किसमें मिलती है, जो दामोदर नदी है ये हुगली रिवर मिलती है, तभी तभी इसका पानी बंगाल की खाड़ी में गिरता है, यानी कि हुगली नदी के मिलने के बाद ये अपना पानी बंगाल की खाड़ी में गिरा देती है, ठीक है। अब हम देख रहे हैं दामोदर नदी के बारे में सबसे पहले हम लोग पढ़ेंगे। देखिए जो, जो दामोदर नदी है इसका जो उद्गम स्रोत है, देखिए मैंने जब पठार पढ़ा रही थी तो मैंने आपको बताया था यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार है। क्या बताया था, यहाँ पे छोटा नागपुर का पठार है, यहाँ बिंद, यहाँ बिंद का पठार, यहाँ बिंद पर्वत है और यहाँ पे मालवा का पठार है, मैंने आपको बताया था, ठीक है, याद रखिएगा। तो जो छोटा, जो इसकी ओरिजिन है दामोदर रिवर की, इसकी जो ओरिजिन है कहाँ से है, छोटा नागपुर पठार में, इसकी छोटा नागपुर पठार में इसकी ओरिजिन है, याद रखिएगा। इसकी क्या है, ये अपनी छोटा नागपुर पठार से निकलती है और फिर ये दो, दो राज्यों में बहती है, एक हमारे झारखंड में बहती है, फिर ये और वेस्ट बंगाल होती है, ये झारखंड है, झारखंड और वेस्ट बंगाल में होते हुए यहाँ पे हुगली नदी से मिलती है और फिर अपना ये जल बंगाल की खाड़ी में गिरा देती है, ठीक है। तो ये थी दामोदर नदी की विशेषताएं। देखिए दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहते हैं, क्या कहते हैं? बंगाल का शोक भी कहते हैं दामोदर नदी को, आप देख सकते हैं। और इसकी जो सहायक नदी है दामोदर नदी की, बस आप इसको ध्यान रखिएगा, मैं इसमें आपको दिखा नहीं रही हूँ, आप ध्यान रखिएगा कौन कौन सी नदी है। बराकर, क्या है? बराकर नदी है, बराकर नदी है, जमुनिया, बराकर जमुनिया, ये आप और कोनार, तीन आपको याद रखना है, बराकर, जमुनिया और कोनार, ये तीन नदी नदियां हैं। अब हम नेक्स्ट बात करेंगे इसकी। और हाँ एक बात और, दामोदर नदी में एक नहर बन रही है, उस नहर का नाम क्या है? एडन। देखिए मैं सिर्फ वही बता रही हूँ जिससे एग्जाम में क्वेश्चन बने हैं, ठीक है। एडन नहर है, क्या है? एडन नहर है, ओके समझ गए। एक बार और मैं आपको रिपीट कर दे रही हूँ, क्या है जो दामोदर नदी नदी है, इसका जो ओरिजिन है ये छोटा नागपुर पठार से निकलती है और ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती है, अपनी रिफ्ट वैली में बहती है। ये ये बंगाल की खाड़ी में डायरेक्ट ना मिलकर के सबसे पहले ये कहाँ मिलती है? ये पश्चिम बंगाल में जाकर हुगली से मिलती है, फिर हुगली के माध्यम से ये अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिराती है, ठीक है। अब आइए नेक्स्ट हम देखते हैं स्वर्ण रेखा। देखिए स्वर्ण रेखा में ये जो नदी है ये झारखंड के रांची से निकलती है। कहाँ से निकलती है? जो स्वर्ण रेखा नदी है ये झारखंड के रांची, रांची, रांची से निकलती है, ठीक है। और ये क्या है, यहाँ पे उड़ीसा में अपना ये मुहाना बनाती है। ये आप इतना ध्यान रखिए, बस आपको इतना इसमें ध्यान रखना। और हाँ इसमें क्या है, देखिए जो ये स्वर्ण रेखा नदी है इसके किनारे पर जमशेदपुर बसा है। क्या बसा है? जमशेदपुर बसा है। इसके स्वर्ण रेखा के नदी के तट पर क्या बसा है? ये जमशेदपुर बसा है। तो इसमें क्या पाए जाते हैं, तो इसमें क्या होते हैं, ये बहुत पॉल्यूटेड नदी है। स्वर्ण रेखा नदी जो है बहुत ही इसमें पॉल्यूटेड पॉल्यूशन पाया जाता है। कहने का मतलब ये बहुत पॉल्यूटेड नदी है, इसमें इसलिए इसमें जलीय जंतु नहीं पाए जाते हैं, इसलिए इसको क्या बोलते हैं? जैविक मरुस्थल बोलते हैं। स्वर्ण रेखा नदी को क्या बोलते हैं और हम लोग जैविक मरुस्थल बोलते हैं। क्यों क्यों बोलते हैं? क्योंकि इसमें आप देख रहे हैं कि जमशेदपुर जो है सिटी, ये स्वर्ण रेखा नदी पर बैठे हैं और जमशेदपुर से हमारे क्या निकलते हैं, इसके में से बहुत फैक्ट्रियों से निकल रहा हुआ निकला हुआ बहुत अपशिष्ट, केमिकल अपशिष्ट ये इसमें स्वर्ण रेखा नदी को बहुत ज़्यादा पॉल्यूटेड कर देती है, जिसमें इसमें जलीय जंतु नहीं पाए जाते हैं, जिसमें इसको क्या बोलते हैं? जैविक मरुस्थल बोलते हैं इसको, ठीक है। अब हम देखेंगे महानदी इंपॉर्टेंट है, महानदी इंपॉर्टेंट। देखिए मैं सिर्फ आपको उतना ही बता रही हूँ जो इंपॉर्टेंट है, ठीक है, याद रखिएगा। जो महानदी नदी है इसका जो उद्गम स्रोत है आप कहाँ है? छत्तीसगढ़। कहाँ पे है? महानदी का जो है छत्तीसगढ़ के, यहाँ पे हमने बताया था आपको डंडकाराय पठार है। यहाँ पे कौन सा पठा-, पठार है? डंडकाराय पठार है, ठीक है। तो जो महानदी है, जो महानदी का जो उद्गम है ये अपने छत्तीसगढ़ के डंडकाराय पठार से निकलती है। छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ के डंडकाराय पठार से ये निकलती है। और हाँ, ये अपना कहाँ मुहाना बनाती है, डेल्टा बनाती है? ये अपना उड़ीसा में कटक के पास, कहाँ बनाती है? उड़ीसा में कटक के पास अपना ये डेल्टा बनाती है, याद रखिएगा। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं इसका, आ, ये डेल्टा बनाती है, कहाँ बनाती है? कहाँ बनाती है? पारादीप, यानी कि उड़ीसा के निकट ये अपना डेल्टा बनाती है, उड़ीसा के पास या कटक के पास अपना ये डेल्टा बनाती है। अब ये हम देख रहे हैं महानदी का जो विस्तार है या अपवाह कहाँ पाया जाता है, एक तो हमारे छत्तीसगढ़ है क्योंकि वहीं से निकलती है छत्तीसगढ़ है, दूसरा आप देख रहे हैं यहाँ पे उड़ीसा है। क्या है? उड़ीसा है। छत्तीसगढ़ और उड़ीसा ये दो स्टेट में बहती है, याद रखिए, क्योंकि कभी कभी बहने का क्रम पूछ लिया जाता है, ठीक है। अब आइए हम लोग देखते हैं, देखिए इसकी जो सहायक नदी है कौन कौन सी है, शिवनाथ है, कौन कौन सी है? शिवनाथ है, हसदेव है, पूछा गया है इसकी शिव, क्या है, ये शिवनाथ है, हसदेव। देखिए मैं नदियों सहायक नदियों के बारे में इसलिए नहीं बता रही क्योंकि बहुत ज़्यादा आपको कन्फ्यूजन हो जाता, ठीक है। तो क्या है इसकी, शिवदेव, शिवनाथ, हसदेव है, ईब है और तेल है, तो इसकी सहायक नदियाँ हैं। अब आइए हम देखते हैं गोदावरी के बारे में। गोदावरी की अगर हम बात करें तो ये गोदावरी हमारी कहाँ से आप देख रहे हैं, ये इसकी जो ओरिजिन है गोदावरी की, आप गोदावरी देख रहे हैं, इसकी जो ओरिजिन है गोदावरी की, ये अब आ, मैंने आपको क्या बताया था, ये महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र के कहाँ से निकलती है ये गोदावरी, आप देख रहे हैं महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र के, महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में स्थित पहाड़ी क्या है, पहाड़ी स्थित नासिक के त्र्यंबकम नामक स्थान से निकलती है। कहाँ से निकलती है ये, नासिक के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, महाराष्ट्र में, ये महाराष्ट्र एरिया है, ठीक है। तो नासिक के महाराष्ट्र के त्र्यंबकेश्वर से निकलती है, है निकल के आप देख रहे हैं इसका, मैं आपको एक बार दिखा दे रही हूँ, ये आप देख रहे हैं, गोदावरी नदी, ये इस यहाँ पे डेल्टा बनाई, ये अपना डेल्टा कहाँ बनाती है, तो जो डेल्टा कहाँ बनाती है आप देख रहे हैं, ये अपना डेल्टा बंगाल की खाड़ी में बनाती है। यहाँ पे ये डेल्टा बनाती है, कहाँ से निकलती है, महाराष्ट्र के नासिक में त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और ये अपना डेल्टा बंगाल की खाड़ी में बनाती है, ठीक है। और आप देख रहे हैं इसकी जो सहायक नदियाँ हैं, इंद्रावती है, कौन कौन सी है आप देखिए, इंद्रावती है, गोदावरी है, इन कौन कौन सी है, इंद्रावती है, गोदावरी है, और क्या है यहाँ पे आप देख रहे हैं पेनगंगा है, पेनगंगा है, पेनगंगा है, वर्धा भी आप देख रहे हैं, वर्धा भी है, पेनगंगा है, वर्धा है, और क्या है आप देख रहे हैं ये मंजरा है, ये आप देख रहे हैं इसकी गोदावरी की क्या है, सहायक नदियाँ हैं। देखिए और अब मैंने बताया था गोदावरी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, सबसे लंबी नदी क्या है, ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है, इनका क्या है, ये एक हज़ार चार सौ पैंसठ किलोमीटर इनका क्या है लंबाई है, आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये सबसे नदियों में क्या है, सबसे नदियों में क्या है बड़ी है, यानी प्रायद्वीपीय भारत में सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तो वो गोदावरी है, याद रखिएगा, ओके। देखिए अब हम बात करते हैं कृष्णा नदी की बात। अगर कृष्णा नदी हमारी जो निकलती है कहाँ से निकलती है, ये हमारे महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है, भी महाराष्ट्र निकलती है, ये आप देख रहे हैं कृष्णा नदी मैं आपको दिखा दे रही हूँ कहाँ से निकलती है, ये महाराष्ट्र के, ये कहाँ से निकलती है, महाराष्ट्र के, वहाँ से निकलती है, महाबलेश्वर से निकलती है, पश्चिमी घाट के महा, पश्चिमी घाट में महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से निकलती है। इसकी जो लंबाई है चौदह सौ किलोमीटर है, यानी कि गोदावरी के बाद ये प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी है, तो कौन है वो, कृष्णा नदी है। कौन है, कृष्णा नदी है। देखिए इसका जो अपवाह तंत्र है, यानी कि कौन कौन से राज्य में बहते हैं, तो हम देख रहे हैं महाराष्ट्र निकलती है तो महाराष्ट्र में बहती है, कर्नाटक में जाती है, आप देख रहे हैं यहाँ पे कर्नाटक है, फिर यहाँ तेलंगाना है। देखिए आप जब मैप से देखेंगे ना तो आपको कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं, बस आप यहाँ देखेंगे महाराष्ट्र से, और ये अपना अपना जो खाड़ी, अपना जो मुहाना बनाती है ये बंगाल की खाड़ी में में गिराती है, ठीक है। तो ये आंध्र प्रदेश के पास ये अपना क्या है, ये अपना डेल्टा बनाती है। फिर ये क्या तेलंगाना हो गया और आंध्र प्रदेश हो गए, यानी कि चार राज्यों में ये अपना क्या करती है, जल गिराती है, याद रखना आप, ठीक है, याद रखिएगा आप लोग। अब आइए हम लोग देखते हैं, देखिए इसकी जो हम बात करें, किसकी बात करें, इसकी जो सहायक जो नदियां हैं, कौन कौन सी सहायक नदियां हैं आप देख रहे हैं, ये देख रहे हैं तुंगभद्रा नदी, कौन सी नदी है ये जाके यहाँ पे अटैच हो गई, तुंगभद्रा नदी हो गई है। और कौन सी हो गई है, तुंगभद्रा नदी हो गई है, और मालप्रभा इधर, और क्या हो गई इसकी, मालप्रभा हो गई है, पंचगंगा, दूध गंगा, ठीक है, भीमा दिख रही है आपको, भीमा। तो ये हमारी कृष्णा नदी की ही सहायक नदियां हैं, ठीक है। देखिए मैंने शायद गोदावरी में इसका विस्तार नहीं बताया था कि गोदावरी जो है कितने राज्यों में मिलती है। तो जो गोदावरी है ये हमारे यहाँ बताइए, ये जो गोदावरी है, गोदावरी है तो इसका सबसे बड़ा ओरिजिन कहाँ है, महाराष्ट्र में इसका हुआ है, सबसे ज़्यादा ये महाराष्ट्र में है, अड़तालीस परसेंट सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र में इसका वो है, ठीक है, विस्तार महाराष्ट्र में इसका। फिर इसके बाद आता है तेलंगाना, तेलंगाना, और थोड़ा सा आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश की तरफ जाता है, ये मध्य प्रदेश की तरफ जाता है। और फिर क्या है, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, छत्तीसगढ़, देखिए थोड़ा उड़ीसा और छत्तीसगढ़ और कर्नाटक और कर्नाटक और पुदुचेरी में ये सब क्या है, इसका अपवाह तंत्र है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। कहाँ कहाँ पे है इसका जो है, वैसे तो इसका मुख्य रूप से है महाराष्ट्र, सबसे ज़्यादा कहाँ पे है ये, सबसे ज़्यादा महाराष्ट्र, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में है। लेकिन अगर हम और भी बात करें तो ये हमारे मध्य, मध्य प्रदेश, थोड़ा सा ये उड़ीसा, मध्य प्रदेश, उड़ीसा और छत्तीसगढ़ और कर्नाटक और पुदुचेरी में इसका क्या है, क्योंकि आंध्र प्रदेश में क्या है, एक पुदुचेरी का एक हमारा भाग उसमें भी पाया जाता है, ठीक है, याद रखिएगा। लेकिन मुख्य रूप से कहाँ है, महाराष्ट्र, तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में इसका विस्तार है। अब आइए नेक्स्ट हम लोग देखते हैं कावेरी नदी। कौन सी नदी? कावेरी नदी। देखिए आप देख रहे हैं कावेरी नदी, यहाँ से इसकी ओरिजिन है, कहाँ से इसकी ओरिजिन है आप लोग देखिए, इसकी जो ओरिजिन है आप देख रहे हैं यहाँ से यहाँ, तो जो कावेरी नदी है ये जो निकलती है हमारी कहाँ से निकलती है, ये कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है। यहाँ पे आप देख रहे हैं ये केरला है, यहाँ पे इसका जो है कर्नाटक है, तो कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलती है कावेरी नदी, ठीक है। ये कहाँ बहती है? ये केरल में बहती है, कर्नाटक में बहती है, केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु। तमिलनाडु में पुदुचेरी भी है तो पुदुचेरी में भी ये, ये बहती है, याद रखिएगा। देखिए इसमें जो है ये आप देख रहे हैं इसमें एक जलप्रपात बनता है, कावेरी नदी में एक जलप्रपात बनता है, बहुत ही फेमस जलप्रपात है और एग्जाम में अक्सर पूछ लिया जाता है वो जो जलप्रपात है शिव समुद्रम जलप्रपात किस नदी पे बनता है, तो वो कौन सी नदी है, कावेरी नदी पे शिव समुद्रम जलप्रपात बनता है, ठीक है, जो कि ये आयतन की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है, यानी भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है आयतन की दृष्टि से, आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है। ये हमारे मुहाना कहाँ बनाता है, ये तिरुचल, ये कहाँ बनाता है मुहाना, तिरुचिरापल्ली के निकट बंगाल की खाड़ी में ये आप देख रहे हैं मुहाना बना लेते हैं, ठीक है। तो ये थी हमारी कौन सी नदियाँ, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली प्रमुख नदियाँ थी। देखिए ठीक है, आइए हम इसको विस्तार से देखते हैं। आइए सबसे पहले हम लोग बात करते हैं दामोदर नदी की। हमने क्या पढ़ा था उसमें, दामोदर नदी ये कहाँ बहती है, इसका जो उद्गम स्रोत है छोटा नागपुर पठार। देखिए मैंने आपको मैप के थ्रू बता दिया है, तो अब आपको चीज़ें बहुत ही आसानी होगी ये सब याद रखने में, ठीक है। तो इसका जो उद्गम स्रोत है क्या है, छोटा नागपुर का पठार है, ये उद्गम स्रोत है। इसका जो अपवाह है मैंने कहाँ बताया था, भ्रंश घाटी में या रिफ्ट वैली में ये अपना, आ, ये बहती है, वहाँ पर अपना जल गिराती है। इसकी जो सहायक नदी है अगर हम बात करें तो इसकी जो सहायक नदी कौन कौन सी है, बराकर, जमुनिया और कोनार जो है इसकी सहायक नदी है। इसकी जो लंबाई इतना इंपॉर्टेंट नहीं, लंबाई नहीं पूछ सकता आपसे एग्जाम में। इसका जो अन्य नाम क्या है, बंगाल का शोक है। क्या है इसका जो अन्य नाम क्या है, बंगाल का शोक है। इसमें कौन सी नहर है, एडन नहर, जो कि 1938 में इसकी एडन नहर बनाई गई थी, याद रखिएगा। इसमें क्या है आप देख रहे हैं ये तटीय स्थल क्या है, आप देखिए राजरप्पा शक्तिपीठ छिन्नमस्तिका के मंदिर, दामोदर और भैरवी नदी के संगम पे कौन सी मंदिर है, राजरप्पा शक्तिपीठ ये मंदिर है, याद रखिएगा। ये संगम इसका किस नदी से होता है, हुगली नदी से ये मिलती है। मैंने क्या बताया है, ये वेस्ट बंगाल में हुगली नदी से मिलती है, फिर ये अपना जल बंगाल की खाड़ी में गिरा देती है, ये याद रखिएगा। अब हम नेक्स्ट देखेंगे महानदी के बारे में। देखिए जो महानदी है इसका जो उद्गम स्रोत है मैंने आपको क्या बताया था, महानदी हमारे कहाँ से बनाती है, महा छत्तीसगढ़ के डंडकाराय पठार से निकलती है, छत्तीसगढ़ के डंडकाराय पठार से निकलती है। कौन सी पहाड़ी है, सिहावा पहाड़ी है, धमतरी जिला है। बस आप इतना रखिए। इसका जो उद्गम है छत्तीसगढ़ के डंडकाराय पठार से निकलती है और ये सिहावा पहाड़ी से इसके जो है डेल्टा निर्माण करती है। कहाँ? पारादीप के निकट बंगाल की खाड़ी, पारादीप बोलो या उड़ीसा बोलो, उड़ीसा के पास ही अपना डेल्टा बनाती है। कौन कौन से राज्यों में बहती है? छत्तीसगढ़ और उड़ीसा में बहती है। इसकी जो प्रमुख सहायक नदी है कौन सी नदी है? आप देखिए इसकी जो नदी है कौन सी है? शिवनाथ है, हसदेव है। शिवनाथ ने हंस दिया ईब तेल लेकर, ऐसे कुछ आप ट्रिक बना लीजिएगा। यानी क्या बना लिया आपने? शिव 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 जानते हैं, शिव भगवान, शिव भगवान ने हंस दिया तेल लेकर ईब आ रहे थे, ऐसे कुछ आप बना सकते हैं। शिवनाथ ने हंस दिया तेल लेकर ईब आए थे, वो फिर महानदी में गिर गए, ऐसे कुछ आप ट्रिक बना के याद रखेंगे तो आपको आसानी रहेगी वहाँ पे, क्योंकि आपसे पूछ लिया जाता है कि इसमें बताइए महानदी की सहायक नदी कौन सी नहीं है। ठीक है, अब हम पढ़ेंगे गोदावरी नदी के बारे में। देखिए गोदावरी नदी हमने बताया था ये प्रायद्वीपीय भारत नदियों में से सबसे बड़ी नदी है, बृहत नदी है। लगभग इसकी लंबाई है चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर इसकी लंबाई है। प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी है और इसका सबसे बड़ा बृहत विस्तार भी है। इसका जो उद्गम है आप देख रहे हैं महाराष्ट्र के नासिक से कहाँ से निकलती है? त्र्यंबकेश्वर से निकलती है और मुहाना बनाती है बंगाल की खाड़ी में ये अपना हाँ, मुहाना बनाती है। ठीक है, ये आप याद रखिएगा। इसकी जो प्रमुख सहायक नदियाँ हैं, नदियों से क्वेश्चन बनते हैं, सहायक नदियों से कौन कौन सी हैं? देखिए गोदावरी है तो अब मैंने बताया ये साउथ के लिए, साउथ भारत के लिए, दक्षिण भारत के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो आप उनके लिए प्राण याद करिए, कुछ मैंने कहा ट्रिक बनाई, इसमें प्राण करिए, गोदावरी है इसमें प्राण रहेगा, तो उसमें इंद्र आ जाएंगे, मंजीरा रहेगा, वेन गंगा, प्रवरा, कुछ आप इसको ऐसे करके देख सकते हैं। और हाँ, इसको बूढ़ी गंगा भी कहते हैं। क्या कहते हैं इसको? बूढ़ी गंगा भी कहते हैं। गोदावरी को क्या बोलते हैं? बूढ़ी गंगा भी बोलते हैं। एक कई बार क्वेश्चन पूछा गया है गोदावरी क्या बोलते हैं ये अपना, इसको बूढ़ी गंगा भी बोलते हैं। देखिए जो गोदावरी अपना डेल्टा कहाँ बनाती है? ये हमारे आंध्र प्रदेश में कहाँ बनाती है? आंध्र प्रदेश में ये अपना डेल्टा बनाती है। गोदावरी मैंने आपको बताया था कहाँ बनाती है अपना डेल्टा, राजमुद्री के पास, राजमुद्री के पास आंध्र प्रदेश में ये अपना डेल्टा बनाती हैं। ठीक है, तो इनकी सहायक नदी कौन सी? प्रवरा, वर्धा, प्राणहिता, मंजीरा, इंद्रावती तथा वेन गंगा इसकी क्या है? सहायक नदी। देखिए इसमें जो वेन गंगा है गोदावरी की सबसे लंबी सहायक नदी है। जो वेन गंगा है गोदावरी की सबसे लंबी सहायक नदी है। ठीक है, याद रखिएगा। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं कृष्णा नदी। देखिए कृष्णा नदी क्या है, इसका जो इसका जो उद्गम है कहाँ से उद्गम है आप देख रहे हैं, इसका जो उद्गम है महाबलेश्वर महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट के महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से क्या निकलती है? कृष्णा नदी निकलती है। इसकी जो लंबाई है चौदह सौ किलोमीटर इसकी लंबाई है, याद रखिएगा। इसकी जो सहायक नदी है कौन सी है? तुंगभद्रा, हमने देखा था, कोयना, कोयल नहीं है, कोयल नदी है, तुंगभद्रा, कोयना, मालप्रभा, पंचगंगा, दूध गंगा, घाट प्रभा, मूसी, भीमा। इसकी कृष्णा नदी की क्या है? ये सहायक नदी है। और ये अपना मुहाना कहाँ बनाती है? बंगाल की खाड़ी में अपना ये मुहाना बनाती है। अपवाह क्षेत्र क्या है? महाराष्ट्र, कर्नाटक, तेलंगाना तथा आंध्र प्रदेश में ये ये अपना क्या बनाती है इतना, ये अपना इसका यहाँ तक बहती है, अपवाह क्षेत्र है ये। इस देखिए जल विवाद है, तत्कालीन आंध्र प्रदेश जो कि तेलंगाना वर्तमान में शामिल है, कर्नाटक और महाराष्ट्र राज्यों के बीच हमारा जो विवाद चल रहा है उन्नीस सौ सत्तावन से विवाद चल रहा है कर्नाटक और महाराष्ट्र के बीच, इसका क्या विवाद चल रहा है, ठीक है, कृष्णा नदी का पानी को लेकर विवाद हमेशा हमेशा चलता ही है। ठीक है, देखिए पहले क्या था, केवल आंध्र प्रदेश था, फिर तेलंगाना अलग हो गया तो तेलंगाना और आंध्र प्रदेश में भी पानी बंटने लगा और महाराष्ट्र और कर्नाटक को लेकर इस समय विवाद चल रहा है। ठीक है, एक बार और हम रिपीट करते हैं सहायक नदियों के बारे में, क्योंकि इससे क्वेश्चन बनते हैं। जो सहायक नदियां हैं कौन सी है? तुंगभद्रा, कौन सी इसकी नाम है? तुंगभद्रा जो कि वेस्ट में है, तुंगभद्रा, कोयना, देखिए मालप्रभा, देखिए मालप्रभा हो गया, घाट प्रभा हो गया, फिर इसमें गंगा हो गया, पंचगंगा, दूध गंगा, मूसी, भीमा, तो ये है इसमें क्या है, ये हमारी क्या है, ये इसकी सहायक नदियाँ यानी पंचगंगा, दूध गंगा, तुंगभद्रा। देखिए क्या है, ये सब एक दो बार आप पढ़ेंगे ना तब तो माइंड में बन जाएगा।
आप लोग ध्यान में रखिएगा। यहाँ पे तुंगभद्रा जो है, तुंग और भद्रा दो धाराएं हैं, तुंग और भद्रा ये दो धाराओं के रूप में निकलती है, तुंग और भद्रा के रूप में निकलती है। ये सबसे लंबी सहायक नदी है कृष्णा की, तुंगभद्रा जो नदी है ये सबसे, सबसे लंबी सहायक नदी है, याद रखिएगा। अब देखिए जो मूसी नदी है, मूसी नदी पर क्या बसा है? हैदराबाद। मूसी नदी के, मूसी नदी के तट पर क्या है? हैदराबाद, याद रखिएगा। पूछा गया है कि हैदराबाद किस नदी के तट पर है, तो क्या बताएंगे? मूसी नदी के तट पर है। अब आइए हम लोग पढ़ते हैं कावेरी नदी के बारे में। देखिए जो कावेरी नदी है इसका जो उद्गम है कहाँ है? कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से कावेरी नदी निकलती है। इसकी जो लंबाई है 800 किलोमीटर लंबाई, मैंने कहा लंबाई आपको ध्यान में रखने की कोई जरूरत नहीं है। इसका जो मुहाना कहाँ बनता है? तिरुचिरापल्ली के निकट बंगाल की खाड़ी में इसका मुहाना बनता है। अपवाह क्षेत्र कहाँ कहाँ बहती है, आइए हम लोग देखते हैं कहाँ कहाँ देखते हैं। मैंने बताया कर्नाटक से तो निकली तो कर्नाटक में बहेगी, कर्नाटक में बहेगी, केरल में बहेगी और कहाँ बहेगी? तमिलनाडु, और तमिलनाडु में पुदुचेरी है तो पुदुचेरी में भी इसका अपवाह तंत्र रहेगा। देखिए विशेष कुछ तथ्य है, देखिए श्रीरंगपट्टनम, श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम एवं श्रीरंगम द्वीपों का जो निर्माण है ये कहाँ है? कहाँ है? श्रीरंगपट्टनम, शिव समुद्रम एवं श्रीरंगपट्टनम द्वीपों का निर्माण है। प्रमुख सहायक नदियाँ कौन सी है? अमरावती, भवानी, हेमावती, कावेरी आदि। कौन कौन सी है? अमरावती, वती इसमें लगा, अमरावती, हेमावती, उसमें कृष्णा में प्रभा लगा था, याद रखिएगा। इसमें अमरावती, हेमावती, भवानी, कबीनी आदि इसकी क्या प्रमुख सहायक नदियाँ हैं। अब अगर हम बात करें, एक जलप्रपात है, कौन सी जलप्रपात है? शिव समुद्रम जलप्रपात है, ठीक है, शिव समुद्रम जलप्रपात है। आयतन की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात है, पूछा जाता है एग्जाम में तो शिव समुद्रम किस नदी के, के से, से है, किस नदी पर है, तो आप क्या बताएंगे? कावेरी नदी पर शिव समुद्रम है, याद रखिएगा। देखिए कावेरी नदी का भी हमारा क्या है, जल विवाद है, ये जो कि चार राज्यों में पहले था, लेकिन जब आंध्र प्रदेश और तेलंगाना में ये डिवीजन हो गया तो यहाँ भी, भी इसका हमारा क्या है, यहाँ पे विवाद पाया जाता है। पांच राज्यों में इसका क्या है, विवाद पाया जाता है। अब हम देखेंगे ये पांच राज्य कौन कौन से हैं, तो क्या देखेंगे, तमिल, आप देखिए पांच राज्य कौन कौन से हैं जिसमें विवाद चल रहा है, तमिलनाडु, तमिलनाडु, कर्नाटक, तमिलनाडु, कर्नाटक, केरला, आंध्र प्रदेश, कितने हो गए, चार हो गए, लेकिन एक तेलंगाना भी शामिल हो गया इसमें। क्या है, इसके कावेरी में, चाहे कावेरी जल विवाद में शामिल हो गया। क्या है, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटक और क्या हो गया, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, याद रखिएगा। ओके, अब हम देखेंगे, अब हम देख रहे हैं कौन सी नदी, अब हम देखेंगे अरब सागर में गिरने वाली नदियाँ। देखिए अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है, नर्मदा, ताप्ती, माही आदि नदी। देखिए मेरा वीडियो हो सकता है थोड़ा लंबी हो जाए, बट कोई नहीं, मैं सोच रही हूँ कि आज आपका नदियों से ये चैप्टर पूरी तरीके से ख़त्म कर दे रही हूँ, ठीक है। आइए हम लोग देखते हैं, आइए देखते हैं। देखिए जो हमारी नदी है कौन कौन सी है, आप देख रहे हैं इसमें हम लोग बस कुछ ही नदियों के बारे में पढ़ेंगे। एक है लूनी, ये आप देख रहे हैं ये लूनी है, ठीक है। एक मैं थोड़ा मैं ऐसे करता हूँ, ये लूनी है। लूनी कहाँ से निकलती है, ये आप देख रहे हैं अरावली पहाड़ी से निकलती है। कहाँ से निकलती है, अरावली पहाड़ी से निकलती है, ठीक है। फिर दूसरा हम पढ़ेंगे नर्मदा है और ताप्ती है। नर्मदा और ताप्ती के बारे में हम लोग पढ़ेंगे। ये जो है अपना पानी कहाँ गिराती है, अरब सागर में गिराती है अपना पानी। जो नर्मदा हो ये ताप्ती कहाँ बहती है, ये अपनी कहाँ बहती है पानी, ये अपनी भ्रंश घाटी में बहती है और एस्चुरी का बनाती है, एस्चुरी ये बनाती है, ठीक है। आइए हम लोग एक करके डिटेल में पढ़ते हैं। देखिए जो लूनी नदी है, ये जो आप लूनी देख रहे हैं, ये हमारी कहाँ से निकलती है, इसका ये अरावली श्रेणी से निकलती है, अरावली श्रेणी से निकलती है। नॉर्थ राजस्थान से आप देख रहे हैं, राजस्थान का एरिया है, नॉर्थ राजस्थान से अरावली से इसकी ओरिजिन है और सांभर झील होते हुए ये कच्छ के रन में विलीन हो जाती है। कहाँ विलीन होती है, कच्छ के रन में ये विलीन हो जाती है। देखिए ये पहली ऐसी नदी है जो ये इसका कोई भी तट नहीं है, ये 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 उसी पे कच्छ में विलीन हो जाती है। कच्छ के रन में ही ये समुद्र तट तक पहुँचने से पहले ही ये ये कच्छ के रन में ही उसी में समा जाती है। कहने का मतलब ये है, आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, अब हम देखेंगे नर्मदा के बारे में। किसके बारे में? नर्मदा के बारे में। देखिए जो नर्मदा है और ताप्ती है, ये मैंने आपको बताया था, यहाँ पे सतपुड़ा रेंज पाया जाता है। कौन सा रेंज पाया जाता है? सतपुड़ा। जब मैंने बताया सतपुड़ा रेंज, सतपुड़ा के रेंज में क्या है? नर्मदा है। और सतपुड़ा के साउथ में क्या है? ताप्ती है। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि सतपुड़ा के, सतपुड़ा पहाड़ी के ऊपर कौन सी नदी है? तो नर्मदा है। और सतपुड़ा के नीचे कौन सी, साउथ में कौन सी? ताप्ती नदी है। देखिए मैं बात कर रही हूँ नर्मदा की, जो ये नर्मदा है इसका जो उद्गम है कहाँ से निकलती है, मैं आपको दिखा रही हूँ। यहाँ से नर्मदा जाती है और यहाँ पे अपना जल गिरा देती है। इसका जो उद्गम है अमरकंटक चोटी से, कहाँ है? मैकाल पर्वत। यहाँ पे मैकाल पर्वत है, मैकाल पर्वत से, मैकाल पर्वत है, तो वहाँ से अमरकंटक चोटी से निकल करके, अमरकंटक चोटी से निकल करके ये अपना, अपना जो जल है सीधे अरब सागर में ये अपना पानी गिराती है। आप लोग ध्यान रखिएगा। और ये एस्चुरी बनाती है, ठीक है, एस्चुरी बनाती है। और आप देख रहे हैं इसका जो विस्तार कहाँ पाए जाते हैं, आप देख रहे हैं इसका जो है मध्य प्रदेश से देखिए निकल रही है तो मध्य प्रदेश हो गया, फिर आप यहाँ जा रही है महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात हो गया। यहाँ पे गुजरात पे ही ये क्या है, ये अपना जल नीचे गिरा देती है। कहाँ पे गिरा देती है? गुजरात से ही अपना पानी गिरा देती है, रिफ्ट वैली में, भ्रंश घाटी में बहती हैं। तो ये थी हमारी किसकी विशेषता? नर्मदा की विशेषता। देखिए जो नर्मदा है ये जो है इसकी जो लंबाई है तेरह सौ बारह किलोमीटर लंबाई है। कितनी लंबाई है नर्मदा? तेरह सौ बारह, बारह किलोमीटर इसकी लंबाई है। आप लोग ध्यान में रखिएगा। ओके, देखिए जो नर्मदा है ये पूरे प्रायद्वीपीय भारत की तीसरी सबसे लंबी नदी है। कौन सी है? तीसरी सबसे लंबी बड़ी नदी है। पहली नदी कौन सी है? पहली गोदावरी है, पहली है कृष्णा, जो कृष्णा है वो सेकंड नंबर पे लंबी है, थर्ड पे नर्मदा नदी ये लंबी है। अब आइए अगर हम बात करें ताप्ती नदी के बारे में, जो ताप्ती नदी है ये कहाँ से निकलती है? ये सतपुड़ा पहाड़ी के, मध्य प्रदेश के सतपुड़ा पहाड़ी के, के मुल्ताई के निकट बैतूल जिले से निकलती है। कहाँ से निकलती है? मुल्ताई, ये देखिए ये हमारा ताप्ती नदी है, ठीक है, याद रखिएगा ये हमारी क्या है? ताप्ती नदी है। तो कहाँ से निकलती है ये ताप्ती नदी? तो मैंने आपको बताया है जो ये ताप्ती नदी है ये निकलती है हमारे कहाँ है? मध्य प्रदेश के सतपुड़ा पहाड़ी में मुल्ताई के निकट बैतूल जिला से ये ताप्ती नदी निकलती है। आप लोग ध्यान में रखिएगा। देखिए जो इसका विस्तार है, इसका भी विस्तार हमारे कहाँ कहाँ पाए जाते हैं? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात। महाराष्ट्र और गुजरात में ये पाए जाते हैं। इसकी भी क्या विशेषता है? ये भी अपनी भ्रंश घाटी में, बंगाल की खाड़ी में अपना मुहाना बनाती है और ये एस्चुरी बनाती है, याद रखिएगा। ओके, अब आइए हम लोग देखते हैं किसके बारे में, आइए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। आइए हम लोग देखते हैं। देखिए ये हमारी नर्मदा नदी। देखिए नर्मदा नदी आई, देखिए इसका जो उद्गम स्रोत है क्या है? अमरकंटक चोटी मैकाल पर्वत से निकलती है और बहाव कहाँ है? भ्रंश घाटी में गिरती है पश्चिम दिशा की ओर से। मैंने आपको मैप के थ्रू दिखा दिया है। इसकी जो लंबाई है आप देख रहे हैं तेरह सौ बारह किलोमीटर इसकी लंबाई है और इसकी विशेषता है मुहाने पर ज्वार नदमुख का निर्माण करती है। कहने का मतलब है ये एस्चुरी बनाती है, एस्चुरी बनाती है, आप लोग याद रखेंगे, एस्चुरी बनाती है अरब सागर में। इसकी कुल इसमें कुछ प्रपात है, जलप्रपात है। कौन कौन से? धुआंधार जलप्रपात है, कपिलधारा जलप्रपात है और सहस्त्रधारा जलप्रपात है। यानी कि धुआंधार जलप्रपात, कपिलधारा जलप्रपात और सहस्त्रधारा जलप्रपात किस नदी पे बनते हैं? नर्मदा नदी पे बनाए जाते हैं। अब अगर हम बात करें ताप्ती नदी की, इसका जो उद्गम है मध्य प्रदेश के सतपुड़ा पहाड़ी के मुल्ताई के निकट बैतूल जिले से ये निकलती है। इसकी जो अपवाह क्षेत्र कहाँ कहाँ है? मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में ये अपवाह बनती है। देखिए इसकी भी हमारी है सेम नर्मदा का भी यही इतने ही राज्यों में, तीन राज्यों में बहती है, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और गुजरात में। इसकी विशेषता क्या है? ये भी एस्चुरी का एस्चुरी बनाती है और अपनी भ्रंश घाटी में बहती है। अब हम।
आइए हम लोग देखते हैं लूनी नदी। देखिए जो लूनी नदी है ये अरावली श्रेणी से निकलती है और दक्षिण पश्चिम अजमेर से, कहने का मतलब ये नॉर्थ राजस्थान से निकलती है, नॉर्थ राजस्थान से निकलती है और सांभर झील होते हुए ये अपने कच्छ के रण में दलदली क्षेत्र में विलुप्त हो जाती है, ठीक है। ये समुद्र तक पहुंचने से पहले ही ये विलुप्त हो जाती है। लूनी नदी की ये विशेषताएं हैं, ठीक है, याद रखिएगा आप ये चीज़। अब आइए नेक्स्ट, देखिए कुछ छोटे छोटे नदी हैं, बस इसको आप थोड़ा सा ध्यान दे दीजिएगा, ठीक है। ये क्या है, वेदवती नदी। कौन सी है, वेदवती नदी। ये पश्चिम घाट श्रेणी से इसका उद्गम है। कहाँ से निकलती है, ये कहाँ से निकलती है, ये इधर से पश्चिम घाट से निकलती है। इसका अपवाह क्षेत्र कहाँ है, कर्नाटक। यहाँ पे कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में ये बहती है। कौन सी नदी यहाँ से निकलती है, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश में ये बहती है। संगम ये तुंगभद्रा नदी से जाके मिलती है। वेदवती नदी को कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश के कुछ भागों में हगरी नदी से, कौन सी नदी बोल जाते हैं, हगरी नदी कहा जाता है। कौन सी नदी बोला जाता है, कुछ भागों में वेदवती नदी को हगरी नदी बोलते हैं। मैंने बताया कहाँ से, ये यहाँ से ओरिजिन होती है और यहाँ पे अपना दो राज्यों में बहती है, कर्नाटक और आंध्र प्रदेश, आप ध्यान में रखिएगा। अब देखिए कुछ और नदी, मीठी नदी। देखिए मीठी नदी क्या है, ये इसका जो उद्गम स्रोत कहाँ से, वह बिहार झील से है। इसका उद्गम क्षेत्र कहाँ से मीठी नदी निकलती है, बिहार झील से निकलती है, मुंबई के बिहार झील से निकलती है। इसका जो मुहाना है अरब सागर में गिरती है, माहिम क्रीक के समीप ये ये मुहाना बनाती है, याद रखिएगा। अब देखिए नेक्स्ट, कपली या कोपली नदी, इसका जो हमारा उद्गम है कहाँ है, आप देख रहे हैं मेघालय पठार से इसका उद्गम है। इसकी जो सहायक नदी कौन सी है, ब्रह्मपुत्र नदी। मैंने क्या बताया, इसकी ब्रह्मपुत्र नदी क्या है, इसकी सहायक नदी है। कौन सा शहर बसा है इसमें, कामरूप नगर इस नदी के तट पर बसा हुआ है। अब आइए कुछ हम लोग और देखते हैं नदी, चंबल नदी। क्या नदी, चंबल नदी। देखिए जब मैं आपको पढ़ाई थी यमुना नदी, गंगा नदी, तो मैंने बताया था जो चंबल नदी है यमुना की सबसे लंबी सहायक नदी है। आइए इसका देखते हैं, चंबल नदी उद्गम डॉक्टर कहाँ से होता है, डॉक्टर अंबेडकर नगर मध्य प्रदेश के निकट से इसका उद्गम होता है। इसका जो स्थल है, तटीय स्थल क्या है, सवाई माधोपुर, धौलपुर आदि में इसका क्या है स्थल। ये कहाँ मिलती है, कहाँ, ये यमुना नदी से इटावा के पास मिलती है। ये इंपॉर्टेंट है, देखिए जो इंपॉर्टेंट होगा मैं आपको बता दूंगी। ये कहाँ से मिलती है, इटावा के पास यमुना नदी से मिलती है। इसकी जो सहायक नदी कौन सी है, बनास, पार्वती, काली सिंध, क्षिप्रा नदी है। इसकी सहायक नदी कौन कौन सी, बनास, ये इंपॉर्टेंट है सहायक नदी, बनास, पार्वती, काली सिंध, क्षिप्रा आदि इसकी सहायक नदियां हैं। अब हम देखते हैं काली नदी, इसका जो उद्गम क्षेत्र है कहाँ है, पश्चिमी घाट पर्वतीय क्षेत्र में स्थित उत्तर कन्नड़ जिले के डिग्गी गांव यानी कर्नाटक में इससे क्या है, यहाँ से ओरिजिन है। और ये अपना सागर कहाँ बनाता है, ये ऐसे बनाता है, एक सेकंड को दिखा दे रहे हैं, ये कहाँ से निकलती है, ये कर्नाटक के यहाँ से निकलती है, अपना सागर ये हमारा ये अपना मुहाना कहाँ बनाती है, अरब सागर में अपना मुहाना बना देती है, ठीक है, याद रखिएगा। बस इतना, काली नदी अरब सागर में मुहाना बना देती है और कर्नाटक से निकलती है, बस इतना ध्यान रखिएगा। अब हम देखेंगे कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न है। क्या देखेंगे, कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आइए हम लोग देखते हैं। ओके, ये मैंने आपको बताया, ये देख रहे हैं चंबल है, ये देखा मैंने बताया था आपको, यमुना में देखिए चंबल मिल रही है, सिंध मिल रही है, बेतवा मिल रही है, ठीक है। फिर ये यमुना जाकर आगे प्रयागराज में गंगा से मिल जाती है, ठीक है। ओके, अब हम कुछ प्रश्न देखेंगे। आइए देखते हैं महत्वपूर्ण तथ्य क्या है। गंगा संयुक्त रूप है किसका है बताइए, रिवाइज करिए किसका है, भागीरथी और अलकनंदा नदियों के जो संगम है इसको क्या बोलते हैं, गंगा, इसी का संयुक्त रूप है, मिला जुला रूप है। अब देखिए गंगा मैदानी भागों में प्रवेश करती है हरिद्वार में। सबसे पहले पहाड़ों से निकलकर कहाँ, हिमालय से निकलकर कहाँ से आती है, कहाँ पे आती है, तो वो हरिद्वार में आती है, क्वेश्चन पूछा गया है। गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा बनाता है, कहाँ बनता है, हुगली और मेघना नदियों के मध्य, हुगली और मेघना नदियों के मध्य गंगा ब्रह्मपुत्र का डेल्टा हाँ बनाते हैं। देखिए जब मैंने आपको बताया था कि गंगा से आकर ब्रह्मपुत्र रिवर मिलती है तो उसको मेघना बोलते हैं, ठीक है। तो यहीं पे ये क्या बनाते हैं, डेल्टा बनाते हैं। अब देखिए कुछ और प्रश्न है। देखिए प्रायद्वीपीय भारत का मुख्य जल विभाजक क्या है, पश्चिमी घाट है। क्या है, पश्चिमी घाट है।
अरब सागर में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी क्या है? नर्मदा। देखिए अगर आपसे क्वेश्चन ये बनता है कि प्रायद्वीपीय भारत में, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, अगर आपसे एग्जाम में क्वेश्चन पूछते हैं ये कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तब आप क्या बताएंगे? गोदावरी। अगर आपसे क्वेश्चन ये पूछा जाए कि बंगाल की खाड़ी में, बंगाल की खाड़ी में गिरने वाली सबसे बड़ी नदी, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, तब भी आप क्या बताएंगे? गोदावरी ही बताएंगे। लेकिन जब आपसे एग्जाम में पूछा जाए अरब सागर में गिरने वाली नदी सबसे, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी, तब आप क्या बताएंगे? नर्मदा नदी। क्योंकि आप देख रहे हैं कि नर्मदा नदी हमारी क्या है, ये कहाँ गिरती है? ये अरब सागर में गिरती है, याद रखिएगा। ओके, अब आइए नेक्स्ट हम अब देखिए नर्मदा घाटी स्थित है। अब देखिए विंध्याचल, विंध्याचल उत्तर दिशा में और सतपुड़ा दक्षिण दिशा में पर्वत श्रृंखलाओं के मध्य ये स्थित है। आइए मैं आपको एक बार बताती हूँ। मैंने आपको बताया था कि यहाँ पे ये नर्मदा के नॉर्थ में विंध्य पर्वत है, विंध्य पर्वत है, यहाँ पे वृंद विंध्य पर्वत, यहाँ पे सतपुड़ा, सतपुड़ा पहाड़ी है हमारी। तो नर्मदा कहाँ पे है? यहाँ विंध्य और सतपुड़ा पहाड़ी के बीच में नर्मदा नदी है, ठीक है, याद रखिएगा। अब आइए हम लोग देखते हैं अपने बड़े आकार और विस्तार के कारण दक्षिण गंगा एवं वृद्ध गंगा के नाम से कौन सी जानी जाती है? गोदावरी नदी। मैंने बताया दक्षिण गंगा बोलते हैं गोदावरी नदी को। देखिए दक्षिण की गंगा, अगर इसमें का की लग जाए तो आप क्या लगाएंगे? उसमें कावेरी लगाएंगे। दक्षिण की गंगा अगर पूछे तो कावेरी लगाएंगे, लेकिन क्योंकि वो सबसे सबसे आप देख रहे हैं कावेरी हमारे यहाँ है, कावेरी हमारे यहाँ है, ठीक है। तो अगर दक्षिण की गंगा पूछे तो कावेरी लगाएंगे, लेकिन अगर ये पूछे कि दक्षिण गंगा किसको बोलते हैं या वृद्ध गंगा किसको बोलते हैं, तब क्या लगाएंगे? गोदावरी नदी लगाएंगे। अब जैसे देखिए मैसूर, बंगलुरु तथा कोलार स्वर्ण क्षेत्र को विद्युत प्रदान की जाती है किस प्रपात से? शिव समुद्र जलप्रपात। ये कहाँ किस नदी पे बनता है? कावेरी नदी द्वारा उत्पादित होता है। मैसूर, बंगलुरु तथा कोलार क्षेत्र को जल बिजली कहाँ से मिलती है? शिव समुद्रम जलप्रपात से मिलती है। अब देखिए कुछ और प्रश्न है, देखिए बस कुछ ही बचे हुए हैं। देखिए प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? गोदावरी, ठीक है, याद देखिए कई बार बताया है तो आपको अब अब तो आपको याद ही हो गया होगा। प्रायद्वीपीय भारत की दूसरी सबसे लंबी नदी कौन सी है? कृष्णा है। अब देखिए गोदावरी नदी का उद्गम होता है, कहाँ से उद्गम होता है? त्र्यंबकेश्वर नामक स्थान से, नासिक जिला महाराष्ट्र, महाराष्ट्र के नासिक जिला के कहाँ से? त्र्यंबकेश्वर नामक स्थान से। अब देखिए नेक्स्ट कावेरी नदी का जो उद्गम होता है कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से, से कहाँ है इसका उद्गम होता है। ताप्ती नदी बहती है क्या है? रिफ्ट घाटी में। देखिए ये सब आपका रिवाइज हो रहा है, मैंने आपको ये सब दो तीन बार आपको बता दिया। अब देखिए नेक्स्ट अहमदाबाद शहर स्थित है, कहाँ स्थित है? साबरमती नदी के किनारे अहमदाबाद स्थित है, याद रखिएगा। अहमदाबाद कहाँ स्थित है? साबरमती नदी के किनारे स्थित है। रेगिस्तान की गंगा किसको कहते हैं? लूनी नदी, क्योंकि लूनी नदी किसी पे अपना जल नहीं मिलती, समुद्र में जल मिलाने से पहले ही ये अपनी अपना उसमें विलीन हो जाती है, ठीक है। उसमें माही नदी कर्क रेखा को कितनी बार काटती है? कई बार क्वेश्चन पूछा गया। जो माही नदी है कर्क रेखा को दो बार काटती है, याद रखिए। केरल की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? भरतपुझा या पोन्नानी, ये केरल की नदी है। केरल की सबसे बड़ी नदी कौन सी? भरतपुझा या पोन्नानी इसकी नदी है। अब देखिए कुछ और प्रश्न है। सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करने वाली नदियां कौन कौन सी? गंगा बनाती है डेल्टा, मेघना व ब्रह्मपुत्र सुंदरवन डेल्टा का निर्माण करती हैं। गंगा, मेघना एवं ब्रह्मपुत्र ने क्या बनाती हैं? सुंदरवन डेल्टा। ये तीनों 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 नदियां मिलकर क्या बनाती हैं? ये सुंदरवन डेल्टा बनाती हैं, ठीक है, याद रखिएगा। बिहार के शोक, बिहार का शोक के नाम से जानी जाती है कौन सी नदी जानी जाती है बिहार के शोक के नाम से? तो वो है कोसी नदी, बिहार का शोक के नाम से जानी जाती है। त्रिवेणी नहर के जल का स्रोत क्या है? गंडक नदी। कौन सी है? गंडक नदी। तिवेरी टिवेरी नहर के जल का जो स्रोत है गंडक नदी है। राजस्थान कोटा के निकट गाज का निर्माण कौन से करती है? चंबल नदी गाज का निर्माण करती है। पूर्वी धौली गंगा की सहायक नदी कौन है? काली नदी। कौन सी है? काली नदी इसकी क्या है? सहायक नदी है। अब देखिए मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से कौन किसकी ओरिजिन होती है? बेतवा नदी। अभी मैंने आपको बताया था सिंध बेतवा, ठीक है। बंगाल डेल्टा का एक उप उप विभाग किसका? मोरीबंद डेल्टा का एक उप विभाग है। बंगाल डेल्टा का मोरीबंद डेल्टा का ये एक भाग है, उप विभाग है। बिहार राज्य में गंगा के किनारे स्थित जिलों की संख्या कितनी है? बारह। बट आप इसको ध्यान में बस ऐसे रखिएगा। अब देखिए कुछ और प्रश्न है। देखिए, विश्व की सबसे बड़ी एस्चुरी कौन बनाती है? सेंट लॉरेंस नदी। सेंट लॉरेंस नदी विश्व की सबसे बड़ी एस्चुरी बनाती है। दक्षिण भारत की नदियों का अपवाह तंत्र कैसी? वृक्षनुमा है। दक्षिण भारत का जो अपवाह तंत्र जो पानी का कैसे है? वृक्षनुमा है, ऐसे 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 क्या वृक्षनुमा है, ठीक है, याद रखिएगा। अब देखिए, केरल में पूर्व की ओर प्रभावित होने वाली या बहने वाली नदियाँ कौन सी है? पाम्बार, भवानी और कबीनी कौन सी है? केरल में पूर्व की ओर बहन, केरल में पूर्व की ओर प्रभावित होने वाली नदियाँ कौन सी? पाम्बार, भवानी व कबीनी। अब देखें कुछ और नदी है। गहरी खंडभूमि के लिए विख्यात नदी के संबंध किससे? चंबल नदी मैंने बताया था। चंबल के आपने डाकू का तो नाम सुना होगा, क्योंकि क्या होते थे, ये चंबल नदी गहरी खंडभूमि के लिए विख्यात है। यहाँ पे गहरे गहरे गड्ढे बन जाते थे, तो यहाँ पे डाकुओं की छिपने के लिए आसानी होती थी, इसीलिए बोलते हैं चंबल के डाकू, ठीक है, वहीं पे छुप जाते थे। भारत का दूसरा सबसे बड़ा नदी बेसिन है कौन सा है? गोदावरी है। कौन सी नदी बेसिन है? सबसे बड़ा कौन सा है? गोदावरी है। यानी कहने का मतलब है कि गंगा के बाद गोदावरी का ही नंबर आता है। केरल की सबसे लंबी नदी कौन सी नदी है? पेरियार नदी है। कौन सी है? पेरियार नदी। हो सकता है आपको कंफ्यूजन हो कि केरल की सबसे लंबी नदी अगर पूछा जाए तो क्या बताएंगे? लंबी नदी तो पेरियार नदी है। और अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए केरल की सबसे बड़ी नदी, तो बड़ी नदी कौन सी है? भरतपुझा नदी। याद रखिएगा, लंबी तो पेरियार नदी, लंबाई में बड़ी हमारी कौन सी हो गई? तो भरतपुझा नदी। कौन सी नदी हो गई? भरतपुझा नदी। आप ध्यान रखिएगा। ओके, अब देखिए कुछ निष्कर्ष आई देखते हैं। अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली किसी नदी अथवा उसकी सहायक धाराओं द्वारा निर्मित जल प्रवाह की विशेष व्यवस्था है। क्या है जो ये हमारा अपवाह तंत्र या प्रवाह प्रणाली है, ये किसी या तो को, कोई नदी है या उसकी सहायक नदियों द्वारा जो भी ये जल प्रवाह की है, ये एक विशेष व्यवस्था है। यह एक तरह का जाल तंत्र या नेटवर्क है जिसमें नदियाँ एक दूसरे से मिलकर जल के एक दिशी प्रवाह का मार्ग बनाती है। कहने का मतलब है जो प्रवाह नदी है, अपवाह तंत्र है, क्या है? जैसे मान लीजिए ये जो नदी है, फिर यहाँ से दूसरी नदी मिलकर सहायक नदी, फिर यहाँ से ये मिलकर, फिर यहाँ से मिलकर, फिर इसका जल सब ले जाकर के समुद्र में गिरा दिया, ठीक है, याद रखिएगा। तो क्या है, एक दूसरे से मिला जुला ये रूप एक दूसरे प्रवाह का ये मार्ग बनाती है, याद रखिएगा। देखिए अब क्या नदियों के किनारे प्रमुख स्थित नगर है। मैं इसको अब थोड़ा नेक्स्ट डे कंटिन्यू करूंगा। ओके फ्रेंड्स, आज के लिए हम लोग इतने करते हैं। मेरा लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा आप फीडबैक जरूर बताइएगा, और अगर मेरे चैनल में नए हैं तो मेरे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। ओके, और आप हाँ रिवीजन आप करते रहिए। Okay friends, thank you.